हेलो एवरीवन, कैसे हो गाइस आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Deepa Saini में। आज के इस वीडियो में मैं आपको करवाने जा रही हूँ इकोनॉमिक्स, और ये इकोनॉमिक्स की रिवीजन क्लास आप कह सकते हो। इस क्लास में हम इकोनॉमिक्स के से जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं मैं वो सारे क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूँगी, ठीक है। अर्थव्यवस्था क्या है भाई? हमें हमारे पास जो लिमिटेड रिसोर्सेज है उनको हम अपनी इच्छाओं को और अपनी नीड्स को कंप्लीट करते हैं, तो उन सब का मैनेजमेंट ही क्या है, अर्थव्यवस्था है। यानी अर्थव्यवस्था सीमित संसाधन है आपके पास, और आपकी जो अनलिमिटेड जो वांट्स हैं या फिर आपकी अनलिमिटेड जो नीड्स हैं उन सबको कंप्लीट करना ही अर्थव्यवस्था है। तो एक क्वेश्चन तो यही बनता है, एडम स्मिथ अर्थशास्त्र के जनक होते हैं। द वेल्थ ऑफ नेशन इनकी बुक थी 1779 सिक्स में इनकी बुक पब्लिश हुई थी। एक और व्यक्ति थे एडम स्मिथ, उनकी बुक थी the theory of moral sentiment 1959 में, ठीक है। बट एडम स्मिथ जिनकी बुक वेल्थ ऑफ नेशन थी वो अर्थ फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहे जाते हैं। एडम एडम स्मिथ की डेफिनेशन थी अर्थशास्त्र की, वो कहता था धन का विज्ञान है अर्थशास्त्र, धन क्या है, धन की मात्रा को कैसे बढ़ाया जा सकते हैं, इन सबको हम अर्थशास्त्र में पढ़ते हैं। मार्शल आए, मार्शल ने 1890 में अपनी पुस्तक थी उसकी भी प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स, उसमें उसने कहा था कि अर्थशास्त्र भौतिक कल्याण का विज्ञान है। देखो ये दोनों स्टेटमेंट आपके एच टेट में आ चुकी हैं, ठीक है, कि किसने कहा कि अर्थशास्त्र भौतिक कल्याण का विज्ञान है, किसने कहा कि धन क्या है, धन की मात्रा कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस तरीके से। फिर आया प्रिस्ट महोदय। प्रिस्ट महोदय ने अर्थव्यवस्था को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, समष्टि और व्यष्टि। Type of economics five type के प्रकार की होती है इकोनॉमिक्स, उदारवादी, पूंजीवादी, समाजवादी, मिश्रित अर्थव्यवस्था, बंद अर्थव्यवस्था और खुली अर्थव्यवस्था। तो देखो भाई, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में क्या होगा, लाभ, यानी हमारा एक ही एम रहेगा कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है। मांग पर आधारित होती है, केवल निजीकरण, निजी क्षेत्र, प्राइवेट सेक्टर होता है, इसमें पूर्णतः उपयोग होता है। पहले लोग पहले अपना प्रॉफिट देखते हैं, लोक कल्याण हम बाद में देखते हैं, कोई बैरियर नहीं होती सरकार के इसमें, इसलिए इसे खुले बाजार वाली अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। USA, France, Britain, Germany, Japan, इन सब में आपकी कैपिटलिज्म है। इसको हम क्या कह सकते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था या उदारवादी लिबरलाइजेशन टाइप भी या फिर कैपिटलिज्म भी कहते हैं। और फादर ऑफ कैपिटलिज्म कौन थे भाई, एडम स्मिथ। लोगों को आ, कमी क्या थी, लोगों को भला ध्यान में नहीं रखा जाता है बस इसमें कैपिटलिज्म में, बाकी सब कुछ बढ़िया होता है। सेकंड आती है समाजवादी अर्थव्यवस्था, सोशलिस्ट इकोनॉमी। समाजवादी अर्थव्यवस्था का सिद्धांत दिया था भाई कार्ल मार्क्स ने। इसका लक्ष्य क्या था, लोगों का भला। इसमें केवल सार्वजनिक आपके क्षेत्र होते हैं, राज्य महत्वपूर्ण शक्ति होती है, सरकार का पूर्ण नियंत्रण होता है, ठीक है। गवर्नमेंट का हर चीज़ पर पूरा नियंत्रण रहेगा समाजवादी में, ठीक है। आप जो भी कुछ, सब कुछ गवर्नमेंट सेक्टर होता है, प्राइवेट सेक्टर होता ही नहीं। शुरुआत की थी सोवियत संघ ने, रूस ने, फिर चाइना, वियतनाम, क्यूबा, इन सब में यही थी। फादर ऑफ सोशलिस्ट इकोनॉमिक्स थे वही कार्ल मार्क्स।
Mixed economy public sector plus private sector, यानी दोनों को मिलाकर आपका मिक्स्ड इकोनॉमी बनती है। और सबसे पहले अपनाने वाला देश था France. Father of mixed economy है केन्स और कोन। भारत में भी आपके मिक्स्ड इकोनॉमी है। ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड है। उन्नीस से पहले हमारी अर्थव्यवस्था अंग्रेज़ों के हाथ में थी, उसके बाद सरकार ने सोशलिस्ट इकोनॉमी अपनाई, ठीक है, संसाधनों का उचित उपयोग हम नहीं कर पाए। 1947 से 1991 तक हमारी अर्थव्यवस्था की दशा बिल्कुल कंडीशन खराब हो गई। वर्ल्ड बैंक से हमें वर्ल्ड बैंक से लोन मांगा तो वर्ल्ड बैंक ने कहा कि अर्थव्यवस्था सुधारो, तो इस तरीके से हमें बाद में हमने अपनी अर्थव्यवस्था को समझाने का मौका मिला। तो हमने कब हम अपनाई थी भाई मिक्स इकोनॉमी? ये 1991 के बाद हमने मिक्स्ड इकोनॉमी अपनाई। प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा दिया गया, निजीकरण आ गया, प्राइवेटाइजेशन आ गया। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने इसके लिए एक मॉडल भी दिया था कि हमारे देश में अर्थव्यवस्था की एक नई नीति को अपनाया जाए, जिसमें देश में एलपीजी मॉडल आया, ठीक है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये था एलपीजी मॉडल। मिश्रित अर्थव्यवस्था भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान इन सब में है। 1991 में पीएफ इंडिया कौन थे? जब भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाई गई तो नरसिम्हा राव थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह। फिर एलपीजी मॉडल, लिबरलाइजेशन, उदारीकरण, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, ये तीनों था आपका एलपीजी मॉडल। व्यापारिक इसमें क्या हुआ भाई, ट्रेड बिल्कुल आसान कर दिया, निजी क्षेत्र प्राइवेट सेक्टर ला दिए और सार्वजनिक क्षेत्रों में हिस्सेदारी को बढ़ा दिया, ठीक है। और विदेशी व्यापार को भी ग्लोबलाइजेशन में फ़ौरन आपके ट्रेड में इन्वेस्टमेंट को भी बढ़ावा दिया गया। खुली अर्थव्यवस्था क्या होती है, इसमें उदारीकरण और निजी अर्थव्यवस्था को प्राथमिकता रहती है, यानी इसमें आप निजी प्राइवेट सेक्टर भी रहता है और उदारीकरण भी रहता है। आप आयात निर्यात पर यानी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पर बिल्कुल कम आपके रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, प्रतिबंध बिल्कुल कम होते, कोई बैरियर्स नहीं होते। हांगकांग और सिंगापुर जैसे देशों में खुली अर्थव्यवस्था है। बंद अर्थव्यवस्था, क्लोज्ड इकोनॉमी, ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ किसी भी देश के पास किसी भी प्रकार की विदेशी व्यापार या आयात निर्यात ना किया जाए, ठीक है, यानी फॉरेन ट्रेड या आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं किया जाए, आयात निर्यात बिल्कुल जीरो होता है। सरकार का यहाँ सबसे बड़ा रोल रहता है। और example Uttar Korea. Type of sector in economy तीन क्षेत्रों में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट is primary sector, इसमें नेचर पर निर्भर क्षेत्र आते हैं, जैसे आपके एग्रीकल्चर से रिलेटेड एरियाज, ये पूरी तरीके से एग्रीकल्चर और अपने नेचर पर डिपेंड रहता है। खनन, माइ, माइनिंग भी इसी में आती है, कोयले, लोहे, सोने की खाने। फिर उसके बाद पशुपालन हो गया, मत्स्य, मछली पालना, वानिकी, पेड़ पौधे, फसलें उगाना, बागवानी, कच्चा तेल, तो ये सब कुछ आपके प्राइमरी सेक्टर में आते हैं। सेकेंडरी सेक्टर, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है आपका primary secondary sector and tertiary sector. इसमें वे उद्योग आते हैं जिसमें आपकी वस्तुएँ होती है उत्पादन करने वाली, ये विनिर्मित वस्तुओं के उत्पादन से रिलेटेड है, जैसे कपड़ा है, और कपड़ा किससे बना भाई, रुई से, ब्रेड है, आटे से ब्रेड बना, विद्युत गैस हो गई, जलापूर्ति हो गई, बिना, तो इस तरीके के सारे एग्जाम्पल आपके आते हैं सेकेंडरी सेक्टर में।
जीडीपी में सबसे कम योगदान आपके सेकेंडरी सेक्टर का है। टेरिटरी सेक्टर, टेरिटरी सेक्टर ये आपकी अर्थव्यवस्था के प्राथमिक और द्वितीयक दोनों को ही क्या देता है, अपनी सर्विस देता है, अपनी सेवाएँ देता है। इसे जॉब आप कह सकते हो, जॉब सेवा सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। जीडीपी में सबसे मैक्सिमम जो कंट्रीब्यूशन है वो आपके टेरिटरी सेक्टर्स का है। भारतीय अर्थव्यवस्था का सबसे महत्वपूर्ण एरिया यही है। बैंकिंग जॉब, यातायात, रेलवे, हवाई सेवा, रोडवे, जलयान, भंडारण, सामुदायिक बीमा, वित्त, स्वास्थ्य, पर्यटन, तो ये सारे के सारे पढ़ लेना, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। निम्न में से कौन सा टेरिटरी सेक्टर है, कौन सा आपका सेकेंडरी सेक्टर है, कौन सा आपका प्राइमरी सेक्टर है। फिर आता है आपका चतुर्थक क्षेत्र यानी क्वाटरनरी सेक्टर। इसके अंतर्गत बौद्धिक गतिविधियों को शामिल किया जाता है। सरकार, संस्कृति, पुस्तकालय और आपका आईटी, ठीक है, इंटेलिजेंसी जो सेक्टर्स हैं, ये सारे के सारे आपके क्वाटरनरी सेक्टर में आते हैं। फिफ्थ आता है आपके क्वानरी सेक्टर यानी पंच संख्यक क्षेत्र, समाज और अर्थव्यवस्था के बिल्कुल उच्चतम निर्णय लेने वालों से रिलेटेड है। जैसे यूनिवर्सिटी हो गई, मीडिया, विज्ञान, लाभ, एनजीओ हो गई, एनजीओ, तो ये सारे के सारे आपके आते हैं क्वानरी सेक्टर्स में। आय में जीडीपी की बात करें तो भाई सबसे ज़्यादा टेरिटरी सेक्टर अपना योगदान देता है, तृतीयक, दूसरे नंबर पर द्वितीयक और फर्स्ट, और फिर आपका सबसे कम प्राथमिक। एम्प्लॉयमेंट बात करें तो टेरिटरी सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट देता है प्राथमिक सेक्टर यानी एग्रीकल्चर वाला एरिया, और इसमें भी आपका सेकंड नंबर पर द्वितीयक रहेगा और थर्ड नंबर पर तृतीयक। कोर क्षेत्र ये देश का बेसिक होता है, किसी भी देश के लिए बहुत ज़रूरी क्षेत्र होता है कोर क्षेत्र। भारतीय विकास के लिए आठ कोर क्षेत्र हैं, ठीक है, भारतीय विकास के लिए आठ कोर क्षेत्र हैं। कोयला, रिफाइनरी, सीमेंट, कच्चा तेल, उर्वरक, विद्युत, इस्पात, प्राकृतिक गैस, इन क्षेत्रों के बिना किसी भी देश का आर्थिक विकास नहीं हो सकता। पार्ट ऑफ इकोनॉमी, फ्रिस्ट महोदय ने इकोनॉमी को टू पार्ट्स में डिवाइड किया था, समष्टि और व्यष्टि। समष्टि मीन्स मैक्रो और व्यष्टि मीन्स माइक्रो। मैक्रो इसके, इसमें हम क्या करते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक्स में आर्थिक व्यवस्था में बचत, आय, व्यापार सब कुछ उपयोग करते हैं, बट नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर पढ़ते हैं मैक्रो में। रोजगार सिद्धांत पर काम करता है, इसके अंतर्गत आपका रोजगार, राष्ट्रीय आय, मुद्रा, सामान्य कीमत, अंतर्राष्ट्रीय व्यापारी सबके सब कुछ आता है। मैक्रो इकोनॉमिक की खोज की थी जॉन मेनार्ड कीन्स ने। व्यष्टि अर्थव्यवस्था छोटा है, घरेलू है और व्यक्तिगत है। इसके अंतर्गत आर्थिक इकाइयों के बारे में पढ़ते हैं, अर्थव्यवस्था, आर्थिक समस्याएँ और आर्थिक मुद्रा आते हैं व्यष्टि अर्थव्यवस्था में। बाजार में जो मांग, आपूर्ति और कीमत सिद्धांत है, इनकी व्यवस्था बनाए रखना भी व्यष्टि अर्थव्यवस्था है। यह सिद्धांत मांग, उत्पादन और कीमत निर्धारण से भी क्या होता है आपका संबंधित है। इसका पूरा विकास फ्रिस्ट महोदय ने किया था, ठीक है, फ्रिस्ट महोदय ने किया था भाई आपके व्यष्टि का, माइक्रो का।
जॉन मेनार्ड कीन्स, इनकी एक बुक थी the theory of employment, interest and money. 1930 की आर्थिक मंदी जब हुई थी तो इसके उपचार का सुझाव इन्होंने अपनी इस बुक में दिया था और आर्थिक मंदी का जो समाधान इन्होंने बताया था वो बताया था मैक्रो इकोनॉमिक्स, यानी ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड करो, कीमत बढ़ाओ तो इस तरीके की चीज़ें करो। अमर्त्य सेन भारतीय अर्थशास्त्री थे, नोबेल पुरस्कार जीता था 1998 में इन्होंने। इनकी बुक थी अमर्त्य सेन की Economic वेलफेयर 1998 में आई थी, कल्याणकारी अर्थव्यवस्था से रिलेटेड थी और इसे भारतीय रत्न भी मिला था 1999 में। नेक्स्ट आता है आरबीआई, और कभी भी ऐसा कोई भी एचटेट नहीं गया जिसमें आरबीआई से क्वेश्चन आया हो। तो आरबीआई 1806 में देखो अंग्रेजों ने सबसे पहले बैंक ऑफ कलकत्ता खोला, फिर 1809 में इसका नाम बदल दिया बैंक ऑफ बंगाल, क्योंकि ये बंगाल में था तो बैंक ऑफ बंगाल कर दिया। फिर 1840 में बॉम्बे में एक बैंक खोला बैंक ऑफ बॉम्बे, फिर 1843 में मद्रास में खोला बैंक ऑफ मद्रास, फिर पैंसठ में इलाहाबाद बैंक खोला यूपी में, और भारत देश का पहला कॉमर्शियल बैंक यही था इलाहाबाद बैंक। फिर अठारह सौ चौरानवे में जो पीएनबी बैंक था, पंजाब नेशनल बैंक, भारत देश का सबसे पहला पूर्णतः भारतीय बैंक ये खोला गया और इसमें पूर्णतः नियंत्रण यानी कंट्रोल इंडियंस का था, यानी पूर्णतः आप भारतीय बैंक कह सकते हो पंजाब नेशनल बैंक को, जो कि अठारह सौ चौरानवे में खुला। जो bank of Bengal, first bank of Bengal था, बॉम्बे था और मद्रास थे, पहले थर्ड थे ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इन तीनों को मिलाकर इनका नाम कर दिया गया 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, एक जुलाई 1955 को इंपीरियल बैंक का भी नाम बदल के इसका एसबीआई नाम रख दिया गया, state bank of India. State bank of act 1955 के तहत इसका ये नाम रखा गया। 1926 में हिल्टन यंग, हिल्टन यंग आयोग आया, बैंक से संबंधित था। 1926 में हिल्टन यंग आयोग आया जो कि आपके बैंक से ही रिलेटेड था। इसके बाद क्या हुआ, आरबीआई एक्ट लाया गया 1934 में। देखो तो क्वेश्चन आता है कि आरबीआई एक्ट कब लाया, 1934, बट आरबीआई की स्थापना कब हुई, 1 अप्रैल 1935 में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पहले हेडक्वार्टर भाई कोलकाता था और 1937 से अब कहाँ है, अब मुंबई है। 1 जनवरी 1949 आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, इसे नेशनलाइज कर दिया। आरबीआई के गवर्नर कार्यकाल उनका 3 वर्ष होता है, 2 वर्ष तक और बढ़ाया जा सकता है। 25वें गवर्नर थे आपके वर्तमान में शक्तिकांत दास। ठीक है, आरबीआई की मौद्रिक नीति यानी आरबीआई की जो पॉलिसी है वो किस पर है, एनडीटीएल पर, यानी नेट डिमांड और टाइम लाइबिलिटीज़ पर। बैंक की मांग और समय जमा पूंजी यानी मांग जमा पूंजी C A S A, current account C A S A saving account. Current account देखो यानी जो हमारा रिसेंटली चालू खाता है, व्यापारी व्यवसाय के लिए होता है। सेविंग अकाउंट यह खाता बचत के पैसे के होता है। ठीक है, समय जमा पूंजी राफा, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट होता है एफडी, और रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट होता है राफा, यानी इसे सावेधी जमा खाता भी कहते हैं, आवर्ती जमा खाता भी। इसमें बैंक में ही जमा रहेगा और ब्याज उसे मिलता रहेगा। एफडी यानी फिक्स्ड डिपॉजिट, आप सबको पता है क्या होता है भाई, एक, एक दो साल के लिए हम अपना पैसा बैंक में जमा करते हैं, फिक्स होता है, निकाला नहीं जा सकता।
और ये दोनों खाते बैंक के लिए ही देनदारी होती है। फिर लिक्विडिटी ऑफ मनी यानी मुद्रा की तरलता क्या होती है? जब अर्थव्यवस्था में पैसा तेज़ी से ग्रो करता है, फैलता है, तो उसे बोलते हैं लिक्विडिटी ऑफ मनी या गोल्ड एंड नकदी। मुद्रा का सबसे तरलतम रूप माना जाता है कैश यानी नगद, ठीक है। मुद्रा स्फीति क्या होती है, इससे रिलेटेड हर बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है। इन्फ्लेशन क्या होता है? जब किसी अर्थव्यवस्था में लगातार आपकी रेट बढ़ते रहते हैं, चीज़ों के, वस्तुओं के, सेवाओं के रेट बढ़ रहे हैं, तो उसे हम बोलते हैं मुद्रा स्फीति। इसमें क्या होता है भाई, रेट बढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप उस चीज़ के लिए ज़्यादा पे कर रहे हो, तो आपकी जो पैसा है उसकी वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है। तो आपकी देखो, आप क्या कहते हो भाई, इतने रेट बढ़ गए यानी महंगाई हो गई, तो मुद्रा स्फीति का मीनिंग ही क्या है, महंगाई का होना। मौद्रिक आय और वास्तविक आय, यानी जब हमारी मौद्रिक आय और जो हमारी रिलेटेड वास्तविक आय होती है, उन दोनों में असंतुलन होता है, तभी आपकी मुद्रा स्फीति होती है। रुपए की कीमत गिरने पर डॉलर की कीमत भी क्या होती है, बढ़ती है। अगर लोग लोगों के पास मुद्रा की तरलता ज़्यादा होगी, ठीक है, अगर लोगों के पास पैसा बहुत ज़्यादा होगी तो फिर वो ज़्यादा खरीदेंगे, तो बाज़ार में मांग भी ज़्यादा बढ़ेगी। भाई ज़्यादा खरीदेंगे तो खरीदेंगे तो ज़्यादा वस्तुएँ चाहिएंगी, तो फिर ज़्यादा वस्तुएँ चाहिएंगी तो मूल्य बढ़ेगा, मूल्य बढ़ेगा तो फिर आपकी महंगाई आएगी, जिसे हम क्या बोलेंगे, मुद्रा स्फीति। तो मुद्रा का मूल्य कम होना, पैसे का मूल्य कम होना, मनी का मूल्य कम होना, तो उसे कहते हैं हम महंगाई बढ़ेगी, तो देश के लिए क्या होगा, बुरा होगा। तो लिक्विडिटी ऑफ मनी, अर्थव्यवस्था में कम तरलता पैसों की, ठीक है, फिर लोगों के पास पैसा कम, फिर कम मांग, तो यही वही सारी चीज़ें रिपीटेड। तो इसको नियंत्रित करने के लिए और मुद्रा के मूल्य को भी बनाए रखने के लिए आरबीआई क्या करता है, मौद्रिक नीति जारी करता है, यानी मॉनेटरी पॉलिसी जारी करता है। तो इसमें सीआरआर रहता है, इसे कैश रिजर्व रेशो, नगद आरक्षित अनुपात। देखो क्या करता है ना, आ, लोगों के पास पैसा ज़्यादा कब आएगा, जब बैंक उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लोन देंगे। तो आरबीआई क्या करता है, सभी बैंकों की कुल राशि का चार परसेंट पार्ट, कुछ पार्ट अपने पास जमा रखता है। कुछ यानी टोटल मान लो भाई एक करोड़ रुपए है बैंक बैंक के अंदर, तो उसका फोर परसेंट आरबीआई अपने पास जमा रखेगा, ठीक है। तो वो होता है आपका C R R, cash reserve ratio. S L R क्या होता है, स्टेचुअरी लिक्विडिटी रेशो। इसमें यानी कुछ भाग एक देखो नियर अबाउट सीआरआर होता है कि भाई आरबीआई अपने पास रखेगा सभी वाणिज्यिक बैंकों का, सभी कमर्शियल बैंकों का कुछ पार्ट पैसे का। एसएलआर में क्या होता है, सभी बैंकों को उनके पास जितना पैसा ना उसका कुछ पार्ट अपने पास भी क्या रखना पड़ता है, आरक्षित रखना पड़ता है, रिजर्व करके रखना पड़ता है। वो उस पैसे को नहीं निकाल सकते क्योंकि आरबीआई कभी भी पूछ सकता है कि भाई तुम्हारे अगर इसमें इतने पैसे हैं रिजर्व, ठीक है, तो वो खुद भी अपने पास रखते। तो आरबीआई के अनुसार यह अठारह प्रतिशत होता है, यानी एक लाख है तो उसका अठारह प्रतिशत पार्ट उस बैंक को अपने पास ही रिजर्व करके रखना पड़ेगा। वो उस अठारह परसेंट को कभी भी ना तो लोन के रूप में दे सकता ना किसी रूप। नेक्स्ट आता है बैंक रेट। आरबीआई बैंकों को पैसा लोन के रूप में नब्बे दिनों से अधिक समय के लिए देता है बैंक रेट पर। अधिक समय का कर्जा होता है और ब्याज भी ज़्यादा होता है, चार परसेंट। अगर किसी बैंक में दिवालिया आ गया तो आरबीआई से पैसे लेता है ब्याज पर। आरबीआई नब्बे दिन से अगर ज़्यादा दिनों के लिए ब्याज पे ले रहा है, चार परसेंट उसका ब्याज होता है।
नेक्स्ट होता है रेपो रेट। रेपो रेट क्या होती है? जब आरबीआई बैंकों को पैसा लोन के रूप में नब्बे दिन या नब्बे दिन से कम देता है तो वो रेपो रेट होती है। शॉर्ट टर्म का होता है, एक दिन के लिए भी होता है ये, ठीक है, ब्याज देना पड़ता है और बैंकों को आरबीआई को। रिजर्व रेपो रेट यह वह दर है जिस पर बैंक बैंक अपना अधिकतम पैसा आरबीआई के पास रख सकती हैं, ठीक है। अगर किसी बैंक में बहुत ही ज़्यादा पैसा है तो वो अपना जो अतिरिक्त पैसा है वो आरबीआई के पास रख देगा और आरबीआई उसका थोड़ा बहुत क्या देता है, रेट भी देता है। एमएसएफ क्या होता है? मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, सीमांत स्थायी व्यवस्था। इसमें आरबीआई बैंकों को लोन देगा, ठीक है, बट ये एक दिन के लिए उधार देता है। अगर इमरजेंसी आ गई, कोई बैंक बिल्कुल पैसे खत्म हो गए, इमरजेंसी आ गई, तो वो बैंक इमरजेंसी में आरबीआई से लोन लेता है एक दिन के लिए, क्योंकि उसको पता है कल पेमेंट आ जाएगी बैंक में, तो वो एक दिन का जो लोन होता है उसे बोलते हैं एमएसएफ। ये इंस्टेंट लोन भी हम कह सकते हैं या इमरजेंसी लोन भी इसे कहते हैं। इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति, जब आपकी अर्थव्यवस्था में लगातार वस्तुओं और सेवाओं के दाम बढ़ते रहते हैं तो ऐसी स्थिति को इन्फ्लेशन कहते हैं। ये मैंने आपको पढ़ा दिया इन्फ्लेशन, ठीक है। अब आता है आपका मुद्रा अवस्थिति। मुद्रा अवस्थिति, ठीक है, ये बिल्कुल विपरीत होता है मुद्रा स्फीति का। इसमें वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें, जो प्राइस है ना, वो धीरे धीरे तेजी से गिरावट होती है, यानी इसमें प्राइस इतने ज़्यादा गिर जाते हैं तो मुद्रा अवस्थिति व संकुचन देखने को मिलता है। जैसे आपकी नाइनटीन थर्टी में हुई थी ना मंदी, आर्थिक मंदी, Economic आपका डिप्रेशन डिप्रेशन आ गया था, वही वाला। एक तो लोगों के पास वस्तुएँ खरीदने की क्षमता नहीं होती, ठीक है, और दूसरी तरफ कंपनी माल को हद से ज़्यादा सस्ता नहीं कर सकती, इसलिए बेरोज़गारी भी बढ़ती है, क्योंकि लोगों को जॉब से निकाल देती है कंपनी, ठीक है, थोड़ा कम प्रोडक्शन करने लगती है, तो इस वजह से। आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी, भारतीय सरकार की राजकोषीय नीति, तो ये एक क्वेश्चन तो सीधा आता है एग्जाम में, मॉनेटरी पॉलिसी कौन जारी करता है भाई? आरबीआई, भारत सरकार की राजकोषीय नीति। अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति के दर को नियंत्रित करने के लिए, मुद्रा के मूल्य को बनाए रखने के लिए आरबीआई क्या करता है? मौद्रिक नीति को जारी करता है और राजकोषीय नीति भी जारी करता है, ठीक है। आरबीआई की मौद्रिक नीति C C R R, S L R, bank rate, repo rate और एमएसएफ, ये तीन पांचों पढ़ा दिए मैंने, और इन सब के द्वारा वो मौद्रिक नीति अपनी जारी करता है आरबीआई। एमपीसी ये क्या होता है? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, इसमें छह सदस्य होते हैं। एक तो आरबीआई का गवर्नर ही रहता है भाई, दूसरा आरबीआई ऑफिसर्स होता है, ठीक है, तीन सदस्य होते हैं भारत सरकार की ओर से, तो छह मेंबर्स होते हैं इसमें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में। बीआई आपका मनी रिव्यू मॉनेटरी पॉलिसी, द्विमासिक मौद्रिक नीति होती है, समीक्षा हर दो साल में बदल दी जाती है और मौद्रिक नीति को बदल दिया जाता है। जैसे आपकी सी आर आर आप पता नहीं क्या होगी, ठीक है, तो ये चेंज होती रहती है, कभी भी एग्जाम में नहीं पूछी जाती कि आप कितने प्रतिशत है, फिर भी नज़र मार लेना एक बार गूगल पे निकाल के, सी आर आर आप कितना प्रतिशत है, एस एल आर कितना है, और आपका रिवर्स रेपो रेट कितना है, एमएसएफ कितना है, बैंक रेट कितना है, रेपो रेट कितना है, इस तरीके से। मुद्रा स्फीति की व्यवस्थाएँ, तो क्रीपिंग आपका इन्फ्लेशन यानी रेंगती हुई मुद्रा स्फीति। रेंगती हुई मुद्रा स्फीति जब आपकी जीरो से चार प्रतिशत के बीच होगी तब उसे बोलते हैं आपकी क्रीपिंग इन्फ्लेशन। वॉकिंग इन्फ्लेशन होता है भाई आपका फोर से सेवन परसेंट, रनिंग इन्फ्लेशन आपका सेवन से टेन परसेंट और गैलपिंग उछलती हुई इन इन्फ्लेशन आपका टेन टू ट्वेंटी परसेंट और हाइपर इन्फ्लेशन ट्वेंटी परसेंट से मैक्सिमम रहेगा। टाइप्स ऑफ इन्फ्लेशन यानी मुद्रा स्फीति के प्रकार, इन्फ्लेशन मुद्रा स्फीति, डिसइन्फ्लेशन मुद्रा अवस्थिति, मुद्रा संकुचन डिफ्लेशन और रिफ्लेशन मुद्रा संस्फीति और स्टैगफ्लेशन मुद्रा स्फीति। वैसे आपका इतना डिटेल से आता नहीं है, फिर भी मैं बता देती हूँ। तो इस तरीके से जब आपकी मुद्रा में कमी आती है, ठीक है, महँगाई आपकी घट रही होती है धीरे धीरे, तो मुद्रा में संकुचन होता है तो उसे बोलते हैं मनी डिफ्लेशन, बिल्कुल माइनस में चला जाता है इस तरीके से। मुद्रा स्फीति जनत जनित मंदी यानी स्टैगफ्लेशन क्या होती है, इसमें कुछ अवस्थाएँ होती है। एक तो हाई लेवल ऑफ इन्फ्लेशन, मुद्रा स्फीति की अधिक दर रहेगी। Low level of economic growth, अर्थव्यवस्था की धीमी विकास दर देखने को मिलती है, इसमें बिल्कुल अर्थव्यवस्था की धीमी डेवलपमेंट होता है। हायर अनएम्प्लॉयमेंट, इसमें आपकी अधिक बेरोजगारी भी देखने को मिलती है स्टैगफ्लेशन में। इन्फ्लेशन प्लस डिफ्लेशन यानी महँगाई प्लस मंदी होता है आपका स्टैगफ्लेशन। नेक्स्ट आता है जब तीनों अवस्थाएँ एक साथ हो जाएँ तो स्टैगफ्लेशन हो जाती हैं, जैसे कोरोना काल में महँगाई बढ़ गई, बेरोजगारी बढ़ी और अर्थव्यवस्था की धीमा विकास हुआ। इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन, मुद्रा स्फीति के प्रभाव यानी महँगाई, तो सेक्टर्स और इफेक्ट यानी कंज्यूमर, अगर आपकी मुद्रा स्फीति होती है, इन्फ्लेशन होता है तो कंज्यूमर्स हैं, लॉस होगा, ठीक है, और जो निर्माता है उनको प्रॉफिट होता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है भाई, माल खरीदते हैं ना, बेरोजगारी आपकी डिक्रीज होती है, गिरावट आती है बेरोजगारी में, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा लोग काम मिल जाता है, टैक्सेस दर बढ़ते हैं और किसान क्या होते हैं उन्हें भी प्रॉफिट या लाभ मिलता है मुद्रा स्फीति में। बजट 2020 से सीता निर्मला जो सीतारमन ने उन्होंने बजट को बही खाता माना था और बही खाता ही उन्होंने प्रस्तुत किया था। आठ आर्टिकल हमारे जो संविधान में है बजट के लिए वो है भाई आर्टिकल वन वन टू, वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द मिलता है इसमें। वित्त मंत्रालय आपका बजट तैयार करता है, बजट रेवेन्यू बजट होता है और कैपिटल बजट होता है, राजस्व बजट या पूंजी बजट, रिवेन्यू बजट, राजस्व बजट, राजस्व प्राप्तियाँ, इसको आगे चल के टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक तो होता है आपका रिवेन्यू रिसिप्ट और दूसरा होता है revenue expenditure. Revenue receipt two types का होता है आगे चलकर, यानी टैक्स रिवेन्यू और non tax revenue. Tax revenue again two types का होता है, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स। और नॉन टैक्स रिवेन्यू होता है आपका, इसमें कोई भी दंड है, कोई जुर्माना है, कोई ब्याज है, तो इस तरीके से आपका ये रहता है।
राजस्व व्यय, देखो राजस्व व्यय क्या होता है भाई आपका? सभी कर्मचारियों की सैलरी यहीं से जाती है, सब्सिडीज का पैसा यहीं से जाता है, कर्ज का भुगतान भी यहीं से किया जाता है, स्वास्थ्य सुविधाएँ, शिक्षा योजनाएँ, इनका खर्चा भी यहीं से होता है। डायरेक्ट टैक्स बिल्कुल आपसे डायरेक्ट रूप से लिया जाता है, income tax, corporate tax, property tax, सीधा बोल देते हैं भाई इतना टैक्स आया पे करो। इनडायरेक्ट टैक्स आपको पता भी नहीं चलता और आपसे ले लिया जाता है, जैसे goods and service tax, excise duty tax, custom duty tax, तो ये होते हैं भाई आपके इनडायरेक्ट टैक्स। सरकार एलआईसी में 3.5% हिस्सा बेच दिया था, इक्कीस हज़ार करोड़ मिले थे, ये अभी हुआ था भाई। वैट, वैट होता है वैल्यू एडेड टैक्स जो कि पेट्रोल पर होता है, वैट जो टैक्स होता है वो पेट्रोल पर होता है। नेक्स्ट आता है कैपिटल बजट यानी पूंजी बजट, ये भी टू टाइप्स का होता है, एक तो कैपिटल रिसिप्ट, एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। हमें मिलता कैसे कैसे है, उधार से, कर्ज से, आरबीआई, एम एमआईएफ से हम ले लेते हैं, वर्ल्ड बैंक से उधार ले लेते हैं, डिसइन्वेस्टमेंट प्रोसेस से, विनिवेश की क्रिया द्वारा सरकार अपनी कंपनियों को कुछ भाग अन्य को बेच देते हैं तो उससे भी पैसा आ जाता है। खर्चा किस पर करते हैं भाई? आधारभूत ढांचे का निर्माण, highway, expressway, bullet train, metro, hospital, college, bridge, seaport, तो अपने डेवलपमेंट में खर्चा सारा होता है। अब यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, बजटरी डिफिसिट क्या होता है, बजटीय घाटा क्या होता है? तो देखो हमें घाटा कब होगा, जब हम खर्च तो ज़्यादा कर रहे हैं और हमें मिल कब रहा है तभी तो घाटा होगा। तो भाई हमारा टोटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा है minus total receipt, total receipt हमारी कम होगी तब हमें क्या होगा, बजटीय घाटा। राजकोषीय घाटा क्या होता है, टोटल एक्सपेंडिचर हमारा ज़्यादा है और टोटल रिसिप्ट, क्योंकि देखो राजकोषीय में तो हमें मिलता है ना, तो टोटल रिसिप्ट और टोटल एक्सपेंडिचर दो चीज़ें होती हैं, तो हमें एक टोटल रिसिप्ट कम मिल रही है और हम खर्चा ज़्यादा कर रहे हैं, तो वो हो गया राजकोषीय घाटा। तो बजटीय घाटा से भी ज़्यादा होता है राजकोषीय घाटा। प्राथमिक घाटा किसे कहते हैं, प्राइमरी डिफिसिट। प्राइमरी प्राइमरी जो डिफिसिट होता है, जो आपकी फिस्क फिस्कल डिफिसिट है, उसमें से इंटरेस्ट पेमेंट को माइनस कर दिया जाता है, यानी राजकीय राजकोषीय फिस्कल डिफिसिट क्या होता है, राजकोषीय घाटा माइनस इंटरेस्ट, जो भी आपका इंटरेस्ट लगा है वो, यानी जो लो उनका भुगतान किया उसको माइनस कर देंगे, तो ये हो गया भाई आपका प्राइमरी डिफिसिट। रिवेन्यू डिफिसिट क्या होता है, रिवेन्यू राजस्व घाटा क्या होता है, टोटल एक्सपेंडिचर, यानी टोटल रिवेन्यू एक्सपेंडिचर हमें जितना हुआ था ना उसमें से हम टोटल रिवेन्यू रिसिप्ट को माइनस कर देंगे तो हमें मिल जाएगा रिवेन्यू डिफिसिट। देखो रिवेन्यू बढ़ा है, total revenue expenditure, total revenue receipt दोनों यूज़ करनी है। नेक्स्ट आता है अनएम्प्लॉयमेंट, और पिछले साल भी अनएम्प्लॉयमेंट से क्वेश्चन आया हुआ था। ऐच्छिक बेरोजगारी, बाजार में प्रचलित मूल्य पर हमें जब काम ना मिले तो उसे बोलते हैं भाई आपकी ऐच्छिक बेरोजगारी। हमें बिल्कुल अपने हमारे हिसाब का काम ना मिले, जितनी सैलरी हम डिजर्व करते हैं उतनी सैलरी पर काम ना मिले तो वो होती है आपकी ऐच्छिक बेरोजगारी। अनैच्छिक बेरोजगारी कौन सी होती है, बाज़ार में प्रचलित मूल्य पर काम करने के लिए तैयार होने पर भी काम ना मिलना, ठीक है। हम उस मूल्य पर कि चलो भाई ना से तो कुछ तो सही है, कुछ तो आ रहा है, बट फिर भी हमें काम ना मिले तो वो हो गया आपकी अनैच्छिक बेरोजगारी। चक्रीय बेरोजगारी क्या होती है? बाजार में आपके अप्स एंड डाउन आ रहे हैं तो उससे आपसे जो भी बेरोजगारी उत्पन्न हो रही है, एम्प्लॉयमेंट, तो उसे बोलेंगे आपकी चक्रीय बेरोजगारी। घर्षण जनित बेरोजगारी यानी फ्रिक्शनल बेरोजगारी एम्प्लॉयमेंट क्या होता है? जब व्यक्ति एक रोजगार को छोड़कर दूसरे रोजगार में जाता है तो इसके बीच उसमें कुछ दिनों का, कुछ महीनों की बेरोजगारी और होती है, तो इसे ही बोलते हैं आपकी घर्षण जनित बेरोजगारी। प्रच्छन्न बेरोजगारी यानी डिसग्यूस्ड बेरोजगारी, ये पूछी जाती है एग्जाम में। इसे छुपी हुई बेरोजगारी भी कहते हैं, हाइड हाइड होती है ये। इसमें काम ना होने पर, काम नहीं हो रहा है, ठीक है, लोगों को रोजगार में लगा होना, यानी पाँच परसेंट उस काम को कंप्लीट कर सकते हैं आराम से, और हमने दस परसेंट लगा रखे हैं उसी काम को करवाने में, और वो पाँच भी उतने ही टाइम में कर रहे हैं और दस भी उतने काम में टाइम में कर रहे हैं, तो ये होती है भाई आपकी प्रच्छन्न बेरोजगारी यानी डिसग्यूस्ड बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट। नेक्स्ट आते हैं भाई आपका स्ट्रक्चरल यानी अनएम्प्लॉयमेंट। ये अनएम्प्लॉयमेंट होता है बेरोजगारी, एम्प्लॉयमेंट नहीं, अगर मेरे मुंह से निकला तो सॉरी फॉर that. Structural आपका अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट इसमें क्या होता है, काम करने की नई पद्धति और नई तकनीक पर आ जाने पर, ठीक है भाई, आपकी कोई मशीन है, आ, पहले फैक्ट्री में आपने मजदूर लगा रखे थे, फिर आपकी कोई मशीन आ गई, आपने फिर वो मशीन लगा ली, उस मशीन को लगाने के बाद उन मजदूरों की आपने कर दी छुट्टी, तो इस तरीके से जो बेरोजगारी आ गई तो उसे बोलते हैं स्ट्रक्चरल संरचनात्मक बेरोजगारी। सीजनल आपकी अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, कृषि क्षेत्र में इस प्रकार की बेरोजगारी मिलती है। भाई फसल जैसे चावल है, राइस है, जब धान लगते हैं तब खेतों में मजदूरों को बुलाते हैं, फिर छुट्टी, धान कटते हैं फिर बुलाते हैं फिर छुट्टी, गेहूं कटते हैं मजदूरों को बुलाते हैं फिर छुट्टी, तो ये होती है आपकी सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। नेक्स्ट आता है अंडर अनएम्प्लॉयमेंट यानी अल्प बेरोजगारी। इसमें एम्प्लॉय को उसकी योग्यता के अनुसार रोजगार नहीं मिलता, यानी वो पीएचडी कर रहा है फिर भी उसे कुक की जॉब कर रहा है, वो ग्रुप डी में जा रहा है, तो इस तरीके से ये होती है अंडर अनएम्प्लॉयमेंट। नेक्स्ट आता है भाई आपका पॉवर्टी यानी गरीबी। तो ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट अच्छी तरीके से पढ़ लेना, यहाँ से एक एम्प्लॉयमेंट हर बार आता है। और इसी के साथ आप सभी मेरे चैनल को maximum like, share and subscribe कीजिए। मेरा channel study with Deepa Saini. Guys मुझे आपकी प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि देखो चैनल ग्रो नहीं कर रहा है, और ऐसे में अगर आप चाहते हो कि मैं वीडियोस बनाऊं तो मैक्सिमम लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि थोड़ा ग्रो करे चैनल। पॉवर्टी, निर्धनता और गरीब, जब व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता तो जैसे रोटी, कपड़ा और मकान, तब होती है, उसे हम कहते हैं गरीबी।
नंबर वन पर आती है रिलेटिव पॉवर्टी, इसमें निर्धनता की तुलना की जाती है, ठीक है। जैसे मेरे पास बाइक है बट उसके पास नहीं है तो वो हमसे ज़्यादा गरीब है, ठीक है। तो इस तरीके से हम आपस में एक दूसरे के साथ तुलना करते हैं, ये होती है आपकी सापेक्षिक निर्धनता। निरपेक्ष निर्धनता, इसमें गरीबी का आकलन किसी आधार रेखा यानी बेस लाइन और किसी बेस पॉइंट को मानकर किया जाता है। इसे एब्सोल्यूट निरपेक्ष निर्धनता के नाम से भी जाना जाता है। तो ये होती है आपकी एब्सोल्यूट आपकी पॉवर्टी, ये याद रखना, ये और ये पूछा जाता है एग्जाम में। रूरल एरिया में आपके 2400 कैलोरी है प्रतिदिन और अर्बन एरिया में अगर एक व्यक्ति 2100 कैलोरी प्रतिदिन कंज्यूम कर रहा है तो वो आपकी पॉवर्टी लाइन से अबव है। खर्च है भाई सत्ताईस रुपये पर डे और इसमें थर्टी थ्री रुपये डे। और ये आंकड़े हैं सुरेश तेंदुलकर समिति का आंकड़ा है ये। नेक्स्ट आता है इनकम डिस्पैरिटी। इनकम डिस्पैरिटी यानी आय में डिस्पैरिटी यानी आय में असमानता, गरीब और अमीर के बीच होने वाली आय में असमानता है इनकम डिस्पैरिटी। लॉरेंज कर्व आय में असमानता को दर्शाता है। तो आय में जो असमानता होती है अमीर और गरीब के बीच में, जो भी आपकी इनकम में जो आपकी देखी जाती है ना डिस्पैरिटी, वो होती है भैया आपकी इनकम डिस्पैरिटी। गरीब और अमीर की इनकम में जो भी आपकी उतार चढ़ाव होता है वही। लोरेंज वक्र आय में असमानता को यानी इनकम डिस्पैरिटी को लोरेंज कर्व के द्वारा दिखाया जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। गिनी को गिनी कोशिएंट ये एक गिनी गुणांक है जिसमें बिल्कुल पूर्णतः समानता होती है ना, जब उसका जीरो आता है जीरो पॉइंट फाइव और पूर्णतः असमानता होता है तो वन आता है, तो इसके बीच में ये मीडियम लेवल का होता है। तो ये था आपका गिनी का को गिनी का कोएफिशिएंट यानी गिनी गुणांक इसे हिंदी में बोलते हैं गिनी का। इसमें जीरो से लेकर वन तक के नंबर दिए होते हैं उसने। जीरो बिल्कुल एक इक्वलिटी होती है और वन बिल्कुल आपका डिस्पैरिटी होती है किसमें, असमानता में। भारतीय वित्तीय बाजार, भारतीय वित्तीय बाजार जैसे मुद्रा बाजार और पूंजी बाजार दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो मनी मार्केट इस देखो मनी मार्केट पर पूरी तरीके से नियंत्रण और संचालन पर तो आरबीआई का हाथ में होता है। समय सीमा न्यूनतम एक दिन होती है, अधिकतम तीन सौ चौंसठ दिन होती है। काम short term short term market कम समय का बाजार होता है, अधिकतम एक साल के लिए होता है ये, ठीक है। कॉल मनी और टी बिल, टी बिल्स आते हैं इसके अंदर यानी ट्रेजरी बिल्स, राजकोषीय पत्र। कॉल मनी है जो उसमें नियंत्रण और संचालन आरबीआई का ही रहता है। भारतीय वित्तीय बाजार पर एक मुद्रा बाजार होता है, एक पूंजी बाजार होता है, ठीक है। तो मनी मार्केट पढ़ रही पढ़ा रही हूँ मैं इस वक्त आपको। तो जो कॉल मनी होती है ना उस पर तो पूरा कंट्रोल किसका रहेगा, आरबीआई का रहता है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आता है इसमें, टी बिल्स आते हैं आपके, जमा पत्र, कॉमर्शियल पेपर्स आते हैं, व्यवसायी पत्र। कॉल मनी इसमें बैंक एक दूसरे से कर्जा ले सकते हैं, एक बैंक दूसरे बैंक से क्या लेता है, कर्जा लेता है। और इंटर बैंक बोरो वगैरह भी उधार भी देता है। Three types of call money होती है। Three types of call money. First loan only for one day और ट्वेंटी फोर आवर्स, यानी ओवरनाइट मनी। बैंक जब कर्जा एक दिन या चौबीस घंटे के लिए लेते हैं तो वो होता है लोन फॉर वन डे और twenty four hours overnight money. ठीक है, second loan two to fourteen days, notice notice money. जब बैंक दूसरे बैंक से दो से चौदह दिन के लिए कर्जा लेता है, याद रखना जब एक दिन या चौबीस घंटे के लिए कर्जा होता है वो होता है लोन ओनली वन डे, और आपको ओवरनाइट मनी भी बोलते हैं इसे। नोटिस मनी किसे बोलेंगे? जब बैंक दो से चौदह दिन के लिए कर्जा लेगा, चौदह दिन से ज़्यादा लेगा तो उसे टर्म मनी बोलेंगे। ठीक है, तो ये three types of call money होती है, इनको आप ध्यान से देख लेना। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ यानी सरकारी प्रतिभूति, इसमें आरबीआई बाजार से पैसा इकट्ठा करके उसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को दे देता है। ये सरकारी प्रतिभूति बिल्कुल सेफ रहती है, इसमें पैसा डूबने का कोई चांस नहीं होता। ठीक है, आर डी जी ये होती है भाई आपकी retail direct gilt edge account, इस ये भी आरबीआई का अकाउंट है और जिसमें खाता खोल सकते हैं। टी बिल्स क्या होता है? राजकोषीय पत्र यानी ट्रेजर आपकी बिल्स, इसमें आरबीआई के द्वारा ये बाजार में जारी किए जाते हैं। टी बिल की सहायता से हम आरबीआई भारत सरकार के लिए बाजार से पैसा इकट्ठा करता है। तीन प्रकार का होता है, नाइन्टी वन डेज़ का T bill, a one hundred eighty two का टी बिल या थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर डेज़ का T bill. Certificate of deposit इसमें बैंक के द्वारा बाजार में जारी किया जाता है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बैंक बाजार में जारी किया करेगा, अ, करेगा पैसा इकट्ठा करने के लिए। मिनिमम सेवन डेज होते हैं और मैक्सिमम अप टू आपके three hundred sixty four days के लिए होता है। कॉमर्शियल पेपर, कॉमर्शियल पेपर व्यवसायी क्षेत्र या वाणिज्य पत्र, यह पेपर निजी संस्थानों के लिए जारी किया जाता है। टाइम मिनिमम सेवन डेज का होता है, maximum up to three hundred sixty four days का होता है। ये लार्ज प्राइवेट कंपनीज जारी करती हैं। नेटवर्थ की बात करें तो बस आप इतना याद रखना, कॉमर्शियल पेपर क्या होती है, ये पेपर आपके जो प्राइवेट कम्युनिटीज होती है ना वो करती है। इंपॉर्टेंट आता है आपका ये भारतीय वित्तीय बाजार, एग्जाम में क्वेश्चन इससे आते हैं, इंडियन फाइनेंशियल फाइनेंशियल मार्केट। एक तो होता है भाई आपका मनी मार्केट, एक होता है कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट जिसके बारे में मैं अभी पढ़ा रही थी, ठीक है आपका। अब दूसरा आता है पूंजी बाजार, कंट्रोलर और रेगुलेटर, नियंत्रण और संचालन होता है इसका सेबी। सेबी की फुल फॉर्म भी एग्जाम में आती है, securities exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बाजार। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल 1988 को, सेबी एक्ट 1992 के तहत। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। चेयरपर्सन है इसके Madhabi Puri Buch. Long term market है, अधिक समय का ये क्या है, बाजार है।
फिर आता है F P O, follow on public offer, follow on public offer. फिर आता है I P O, initial public offer. जब कंपनी पहली बार हिस्सा अपना शेयर जारी करती है, अपनी हिस्सेदारी जारी करती है, शेयर खरीदती है, तो वो I P O होता है। ठीक है, कोई भी कंपनी पहली बार अपनी हिस्सेदारी जारी कर रही है और शेयर खरीद रही है तो वो क्या होता है, I P O. जब कंपनी दूसरी बार अपनी हिस्सेदारी जारी करती है तो उसे होते हैं फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी एफ पी ओ। तो I P O और एफ पी ओ दोनों में यही अंतर है, I P O single या पहली बार, एफ पी ओ आपका दूसरी बार। B S E N S E, देखो बॉम्बे बॉम्बे शेयर एक्सचेंज और आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, यही दो मार्केट है जहाँ से अपने पूरा स्टॉक मार्केट चलती है। ठीक है, 1875 में खुला ये 1994 में। एशिया का सबसे पुराना शेयर बाजार है ये बी एस ई और ये मुंबई में है, ये भी मुंबई में। दुनिया का सबसे पुराना बाजार की बात करें वो आपका नीदरलैंड का है, एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज 1602। और दुनिया और एशिया का सबसे पुराना शेयर बाजार है भाई Mumbai. B S E, B S E आपका सेंसेक्स सेंसिटिविटी इंडेक्स, अगर बाजार में सेंसेक्स ऊपर उठा तो बी एस ई की सारी रजिस्टर्ड कंपनियों के शेयर ऊपर उठेंगे, अगर ये नीचे गिर गया तो सारे शेयर भी नीचे गिर जाते हैं। ठीक है, एन एस ई इंडेक्स ये निफ्टी से रिलेटेड होता है, एन एस ई निफ्टी से और बी एस ई आपके सेंसेक्स से रिलेटेड होता है। तो निफ्टी, निफ्टी में टॉप 50 कंपनीज बड़ी कंपनियां हैं। निफ्टी में शेयर बढ़ेंगे तो कंपनीज के शेयर भी बढ़ते हैं, निफ्टी में घटेंगे तो कंपनीज के शेयर भी घट जाते हैं। B S E Sensex, Sensex इसका जो बेस, बेस ईयर होता है 1978 टू 79 होता है, पॉइंट हंड्रेड पर ये काम करता है। N S E Nifty base year 1995 होता है, पॉइंट थाउजेंड पर ये काम करता है। डीमेट या अकाउंट, डीमेट, डीमेट खाते में शेयर को डिजिटल और इलेक्ट्रॉनिक रूप में रखा जाता है। पैन कार्ड अनिवार्य होता है डीमेट के लिए। तो डीमेट खाते में क्या किया जाता है, जो भी आपने शेयर आपका उसको डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक रूप में रख दिया जाता है तो उसे बोलते हैं डीमेट। डिपॉजिट, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट, ये डीमेट जो खाता है आपका, जो इलेक्ट्रॉनिक रूप से, इलेक्ट्रॉनिक रूप से आपका सेव रख दिया, तो डीमेट खाते से खरीदे और बेचे गए शेयर की डिटेल्स को मेंटेन करता है depository participant. N S D L National Securities Depository Limited, C D S L Central Depository Service Limited, ये दोनों डिपॉजिटरी पार्टिस-, पार्टिसिपेंट की सेवाएं देती हैं। ठीक है, एन एस डी एल और C D S L. Mutual, mutual fund, mutual fund देखो आप सबने अब पता कितनी आती है, अपने रिस्क पर हम मार्केट में पैसा लगाते हैं। अब आता है आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय। जीडीपी देखो सबको पता है, जीडीपी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, घरेलू अपनी भौगोलिक सीमा के अंदर, एक देश की भौगोलिक सीमा के अंदर जितना भी उत्पाद होता है, घरेलू उत्पाद होता है वस्तु और सेवाओं का, वो होता है भाई जीडीपी।
ठीक है, एक वित्त वर्ष, एक वित्त वर्ष हमारा स्टार्ट होता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है। इसमें जो वस्तु सेवाओं का उत्पादन होता है वो होता है जीडीपी। जीडीपी होता है एक्स के द्वारा दिखाते हैं हम इंडिया की और वाई के द्वारा फॉरेन, जो फॉरेन से इंडिया को कमाई हो रही है। नेक्स्ट आता है जीएनपी। जीएनपी होता है ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट, यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद। इसमें भारतीयता की भी क्या होती है भाई, नागरिकता होती है, भारतीय, भारत की भी क्या होती है, नागरिकता होती है। ठीक है, GNP ex India plus N F I A. N F I A क्या होता है, भारतीय माइनस विदेशी, यानी एक्स माइनस वाई, यानी net factor income from abroad. India का जो भी इनकम अब्रोड से मिल रही है वो सारी प्लस हो जाती है एक्स इंडिया में। एक्स इंडिया क्या है, एक्स इंडिया है कि भाई इंडिया के एक बाउंड्री के अंदर जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, जो भी सर्विसेज हैं उनकी वैल्यू, तो उसमें आपकी प्लस हो जाती है net factor income from abroad. GNP किसी देश के नागरिकों के द्वारा, किसी देश के नागरिकों के द्वारा एक वित्तीय वर्ष में किया गया कुल अंतिम उत्पाद और सेवाएं, ये आता भाई आपका जीएनपी में। देखो कंपनीज, सिटी, ये छोड़ो, एनआरआई का पैसा जीडीपी में कभी भी नहीं आएगा, इससे आप समझ जाओगे एनआरआई का पैसा आपका जीएनपी में शामिल होता है, जीडीपी में कभी भी शामिल उसे नहीं किया जाता। और पीआईओ कौन होते हैं, पीआईओ होते हैं पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, यानी भारतीय मूल के नागरिक। इनका जीडीपी में तो एक्स होता है और जीएनपी में इनका एक्स शामिल नहीं होता। अब आता है आपका डेप्रिसिएशन यानी मूल्यह्रास। किसी वस्तु और मशीनों के समय के साथ हुए रख रखाव या घिसावट को उसका मूल्यह्रास कहते हैं। नेट, नेट होता है शुद्ध या कुल, इज इक्वल टू ग्रोस होता है सकल माइनस डेप्रिसिएशन होता है मूल्यह्रास। यानी आपके पास जो भी आपके पास ग्रोस थी, वैल्यू थी, उसमें से हम गिरावट को हटा देंगे तो वो हमें नेट वैल्यू हमारे पास निकल के आ जाएगी। और ग्रोस को इस साइड लाओगे, ग्रोस निकालोगे तो नेट में हम प्लस कर देंगे मूल्य की गिरावट को। तो एनडीपी क्या होता है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, शुद्ध, अ, कुल या शुद्ध घरेलू उत्पाद। NDP is equal to GDP. ठीक है, जीडीपी में से जब हम डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे तो हमें एनडीपी वैल्यू मिल जाएगी। डेप्रिसिएशन यानी गिरावट हमने माइनस कर दी तो हमें क्या मिल जाएगा भाई, एनडीपी, नेट वैल्यू मिल जाएगी हमें डोमेस्टिक प्रोडक्ट की। क्योंकि अभी मूल्यों की गिरावट आपकी जीडीपी में थी ना, तो जीडीपी में हमने टोटल ली थी जीडीपी में, तो जीडीपी में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दोगे एनडीपी वैल्यू आ जाएगी। अब जीडीपी अगर हमने निकालना है तो एनडीपी में आप क्या करोगे, दोबारा से डेप्रिसिएशन प्लस कर दो, आपके पास जीडीपी वैल्यू आ जाएगी। इस तरीके से ये पूछे जाते हैं, इनको ध्यान से करना। एनएनपी क्या होता है, नेट नेशनल प्रोडक्ट, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। एनएनपी होता है आपका जीएनपी से। देखो एनडीपी हम, हमने यूज किया जीडीपी, एनएनपी में हम यूज करेंगे जीएनपी यानी ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट, जो जिसमें हम क्या करते हैं, जो इनकम अब्रोड से आ रही है उसे भी हम प्लस कर देते हैं। तो जीएनपी माइनस डेप्रिसिएशन यानी मूल्यों में गिरावट माइनस कर देंगे तो आपकी एनएनपी निकल के आ जाएगी। और जीएनपी हमें प्राप्त करना है तो हमें क्या करेंगे, जीएनपी गेट करने के लिए हम एनएनपी में प्लस कर देंगे डेप्रिसिएशन।
फैक्टर कॉस्ट फैक्टर कॉस्ट साधन मूल्य और कारक मूल्य, जो वास्तविक मूल्य जो किसी असली कीमत पर होती है। मार्केट कॉस्ट बाजार मूल्य, किसी वस्तु के अंतिम मूल्य जो बाजार में उपलब्ध है। Net indirect tax N I T net in indirect tax कुल अप्रत्यक्ष कर। नेट इनडायरेक्ट टैक्स हमें कैसे मिलेगा भाई? टैक्स में से जब हम सब्सिडीज माइनस कर देते हैं तब हमें मिलता है नेट इनडायरेक्ट टैक्स। बाजार मूल्य आपका क्या होता है? Factor cost plus tax minus subsidies, यानी फैक्टर कॉस्ट में जब टैक्सेस प्लस कर देंगे और सब्सिडीज़ को माइनस कर देते हैं तब हमें क्या मिल जाती है? मार्केट रेट। ठीक है, उसी तरीके से मार्केट जो cost, sorry market cost, factor cost में हम एन I T plus कर देते हैं तो एन I T का मीनिंग क्या होता है? एन I T का मीनिंग यही होता है टैक्स माइनस सब्सिडीज। तो बात तो सेम हो गई ना। तो ये फार्मूला एग्जाम में आता है, market cost is equal to factor cost plus N I T, या फिर आपको tax minus subsidy, N I T की जगह टैक्स माइनस सब्सिडीज भी लिखा हुआ मिल सकता है। फैक्टर कॉस्ट का फार्मूला क्या होता है? जो मार्केट कॉस्ट हमारे पास है उसमें से हम टैक्स और सब्सिडीज़ को हम उसमें प्लस कर रहे थे ना, फैक्टर कॉस्ट में भाई टैक्स और सब्सिडीज़ हम प्लस कर रहे थे, हमें मार्केट कॉस्ट मिल रही थी। अब फैक्टर कॉस्ट में हम इसे माइनस कर देंगे, यानी मार्केट कॉस्ट माइनस एनआईटी, तो हमें मिल जाएगी हमारी फैक्टर कॉस्ट। फैक्टर कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो कि हम उस पर खर्चा करते हैं किसी भी चीज़ को बनाने में। मार्केट कॉस्ट क्या होती है? जिस कॉस्ट पे हम उसे बेचते हैं मार्केट में। फिर आता है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम को कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो एनएनपी फैक्टर कॉस्ट पर, ठीक है, एनएनपी अगर फैक्टर कॉस्ट पर बात करें तो यही हमारा रियल नेशनल इनकम होती है, क्योंकि हमारी नेशनल इनकम फैक्टर कॉस्ट पे तो मिलती है। एनएनपी मार्केट कॉस्ट पर, नॉमिनल नेशनल इनकम, इसे बोलते हैं प्रायोज्य राष्ट्रीय आय। प्रति व्यक्ति आय निकालने का ये फार्मूला एग्जाम में आया था, ये आ चुका है क्वेश्चन में। पर कैपिटा इनकम भी इसे बोलते हैं, प्रति व्यक्ति आय को per capita income PCI is equal to कुल आपकी national income divided by national population, तो हमें हमारे पास निकल के आ जाएगी एवरेज इनकम। ठीक है, तो ये आपकी अब आगे आती है कुछ बैंकिंग की शब्दावली, सीबीएस कोड बैंकिंग, नहीं ये आपके नहीं आता, अभी रुक जाओ, आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है ना मैं वही कराऊंगी। ये एमसीआई कोड वगैरह तुम्हारे नहीं पूछे जाते हैं, ये पढ़ सकते हो। चेक सबको पता है क्या होता है, एक पेयर होता है, एक भाई ड्रॉअर होता है जिसके नाम पर चेक काटा पेयर होता है, और ड्रॉअर होता है जिसके खाते से पैसा कटा है। Type of cheque, bearer cheque, इस प्रकार के जो चेक का पेमेंट बैंक काउंटर पर कैश में होता है और पैसा चेक धारण को दिया जाता है। पेमेंट ओनली इन कैश में होती है, जिसके हाथ में चेक होगा पैसा उसी को ही मिलेगा। काउंटर पे चेक होता है, इसमें जो चेक का भुगतान है केवल बैंक अकाउंट में होता है, लेफ्ट साइड में दो लाइन और लाइन के बीच में इस तरीके से आपका लिखा हुआ होता है तो अकाउंट में आएगा। पोस्ट डेट चेक यानी आगे की तारीख का चेक भी होता है। इस चेक की मदद से आपके भविष्य में भुगतान किया जा सकता है। वैलिडिटी 90 डेज की होती है इस तरीके की चेक की। स्टेल चेक ये बासी और पुराना चेक होता है। ऐसा चेक जिसकी वैधता समाप्त हो चुकी है उसे स्टेल चेक कहते हैं। इस प्रकार के चेक का भुगतान बैंक के द्वारा नहीं किया जाता है। C T S cheque transaction system, इस प्रणाली का उपयोग बैंकों के द्वारा चेक का तेजी से भुगतान करने के लिए किया जाता है। बाउंस हो जाते हैं चेक जब आपके खाते में पैसा नहीं होता, सबको पता है बाउंस हो जाते हैं जब आपके चेक। हम्म, ये आपका इंपॉर्टेंट नहीं है तो ध्यान जो आपका होगा ना मैं वही आपको कराऊंगी। हाँ, ये आपके इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ये आते हैं आपके एग्जाम में। तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन यूएन, यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संगठन भी इसे कहते हैं। स्थापना हुई थी भाई 24 अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र दिवस आता है एग्जाम में, 24 अक्टूबर को मनाते हैं। Headquarter New Delhi, sorry New York USA में है। और इसका जो आइडिया था वो फ्रैंकलिन ने दिया था, डी रोसेवेल्ट ने भी यूएस के प्रेसिडेंट ने थे, इन्होंने दिया था। यूएन जो शब्द को 1942 में दिया था। सदस्य देश इसके 193 देश है। नया देश है दक्षिणी सूडान जो कि 2011 में शामिल हुआ है। संस्थापक देश है 51 देश, भारत भी था इसका शुरुआत में। वर्तमान में इसके अध्यक्ष है एंटोनियो गुटेरस। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। अध्यक्ष आपसे पूछे जाते हैं तो ये जितने मैं आपको ऑर्गेनाइजेशन करवा रही हूँ उनके अध्यक्ष लर्न रख लेना। और भाषाएं कौन सी है भाई? अरेबिक, अरबी 1974, इंग्लिश, स्पेनिश, फ्रेंच, रशियन और चाइनीज़, ये सारे इनकी लैंग्वेजेस हैं। यूएन वर्किंग लैंग्वेज इंग्लिश और फ्रेंच है। और ऑलिव ब्रांच जैतून के पेड़ की शाखाएं यानी शांति का प्रतीक, इस तरीके का सिंबल है भाई आपका इसका, ठीक है। वर्ल्ड मैप भी है बीच में जो कि संसार का मानचित्र है। ऑलिव की ब्रांच है ये, जैतून के पेड़ की शाखाएं हैं दोनों तरफ जो कि आपकी शांति का प्रतीक है। यूएन प्रिंसिपल ऑर्गन्स, संयुक्त राष्ट्र संगठन के मूलभूत सिद्धांत U N G A, U N S E, eco S O C और आपका फोर्थ पर ट्रस्टीशिप काउंसिल और फिफ्थ पर यूएन सचिवालय। तो फाइव के हेडक्वार्टर, इसमें से जो पांचों है ना इनके हेडक्वार्टर आपके न्यूयॉर्क में है। यूएनजीए का, यूएनएससी का, eco E C O S O C, trustee trustee trusteeship council का और यूएन सचिवालय का। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इसका हेड हेडक्वार्टर हैग में पड़ता है, नीदरलैंड में। यूएनजीए हेडक्वार्टर पता ही आपको, ठीक है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, संयुक्त राष्ट्र महासभा इसे बोलते हैं, विश्व की संसद भी कहते हैं। विश्व का संविधान का यूएन चार्टर के नाम से भी इसे जाना जाता है। सामान्य हर साल सितंबर के तीसरे सप्ताह में इसकी बैठक का आयोजन किया जाता है।
UNSC United Nation Security Council, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है। कुल सदस्य देश इसके 15 हैं। यूएनएससी दुनिया का पुलिसमैन भी इसे कहते हैं यूएनएससी को, ठीक है, क्योंकि ये संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है। और टोटल मेंबर इसके हैं फिफ्टीन डेज़, फाइव आपके परमानेंट है और टेन इसके परमानेंट नहीं है। परमानेंट है भाई यूएसए, यूके, फ्रांस, रशिया और चाइना। वीटो पावर मिली हुई है इन पाँचों कंट्रीज़ को, वीटो शक्ति इनके पास। टेन आप में आते हैं आपके हर आधे सदस्य हर साल बार, हर साल रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। पाँच सदस्य हर साल रिटायर होते हैं। तो कुल पंद्रह में से नौ सदस्य किसी बिल का समर्थन करते हैं और पाँच स्थायी सदस्यों को तो बिल का समर्थन जरूरी होगा ही, तभी बिल पास होगा, उन्हें वीटो पावर है। अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल यहाँ पर दो साल का ही होता है और भारत भी भाई आपका अस्थायी सदस्य है इसका, भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का। शुरू में 1951 में यूएनजीसी यूएनएससी का अस्थायी सदस्य बना, 2021 और 22 में आठवां अस्थायी सदस्य ये बना है। ECOSOC Economic and Social Council, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, हेडक्वार्टर है भाई इसका न्यू दिल्ली में। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। विश्व के आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए ये काम करता है। टोटल मेंबर कंट्रीज है 54 देश, एक सदस्य का कार्यकाल भी होता है तीन वर्ष और एक तिहाई सदस्य अठारह सदस्य हर वर्ष यहाँ पर रिटायर हो जाते हैं। यूएन सचिवालय संयुक्त राष्ट्र संगठन को प्रशासनिक मदद करता है। ICJ International Court of Justice यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल लेवल पर देशों के जो भी डिस्प्यूट होते हैं उनको सुलझाने में ये काम करता है। हेडक्वार्टर होता है इसका हैग नीदरलैंड में। आईसीजे में कुल आपके फिफ्टीन आपके जज होते हैं, एक जज का कार्यकाल नौ साल का होता है, हर जज हर तीसरे वर्ष रिटायर होते हैं। ट्रस्टीशिप काउंसिल यानी न्याय परिषद, ये नई आज़ाद सीमाओं और देश क्षेत्रों को दूसरे विश्व युद्ध के बाद प्रशासनिक मदद देने के लिए काम करता है आपका ट्रस्टीशिप काउंसिल। 1993 में ये बिल्कुल इनएक्टिव है, 1993 से। जुलाई नाइन जुलाई जुलाई 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन हुआ था। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन हुआ यूएसए में। इसमें आपकी दो संस्थाओं को बनाने की बात की गई थी, एक आईबीआरडी, आईबीआरडी जिसको रिसेंट में हम वर्ल्ड बैंक कहते हैं, और एक आपका आईएमएफ। इन दोनों को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से भी जाना जाता है। ये इंपॉर्टेंट है भाई पार्ट, ठीक है। ये वर्ल्ड बैंक और IMF, IMF International Monetary Fund, और हमेशा आईएमएफ से रिलेटेड क्वेश्चन आता है और वर्ल्ड बैंक से भी। तो इन दोनों को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से भी जाना जाता है। तो वर्ल्ड बैंक के बारे में ध्यान से पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है ये। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर आपका वाशिंगटन डीसी में, यूएसए में। मेंबर है 189 देश। 2016 में नारू देश इसमें जुड़ गया था। हेड है इसके मिस्टर डेविड मालपास यूएसए में। एम लक्ष्य क्या है? विश्व से गरीबी को बिल्कुल ख़त्म कर देना। वर्क ये आपकी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है ना, उनके लिए वर्क करते हैं, लॉन्ग टर्म उन्हें लोन देते हैं ताकि वो डेवलपमेंट कर पाए। IBRD International Bank for Reconstruction and Development, यानी अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक है ये। ये मिडल इनकम ग्रुप वाले देशों को उनके डेवलपमेंट के लिए पैसा देता है आईबीआरडी। जो देश लोन लेकर पैसा दे देते हैं उन्हें अच्छी साख वाले देशों को पैसा देता है। आईडीए इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, ये आपके बिल्कुल लो लेवल के इनकम वाले जो देश होते हैं उनको रियायती दर, दरों पर बिल्कुल लो लेवल पर क्या देता है, बोरो देता है, पैसे उधार देता है। विश्व बैंक की रियायती दरों की खिड़की बोला जाता है आईडीए को। विश्व बैंक की, वर्ल्ड बैंक की रियायती दरों की खिड़की कौन होता है, IDA, International Development Association. IMF हमेशा इससे क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, हेडक्वार्टर है भाई वाशिंगटन डीसी में, और इसकी जो हेड है नाम याद रखना क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, ये याद रखना एग्जाम में पूछी जाती हैं कई बार इसकी फुल फॉर्म, कई बार इसका हेड, कई बार इसके मेंबर। तो 190 देश हैं, 2020 में अंडोरा देश इसमें शामिल हुआ था। करेंसी है SDR, special drawing rights हैं, इसके पास विशिष्ट आहरण अधिकार हैं। कागजी सेना, पेपर गोल्ड मुद्रा की, और बास्केट ऑफ करेंसी भी इसे बोलते हैं, यानी मुद्रा की टेकरी। US, GB pound, euro, yen Japan, yuan China, SDR मुद्रा, ये सारी आईएमएफ की है, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट आता है BOP, BOP balance of payment यानी भुगतान संतुलन, आपका income sources for money to currency यानी एक्सपोर्ट, निर्यात करना, बेचना, जितना हम ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे उतना ही पता है हमें हमारे देश के अंदर क्या आएगी, फॉरेन करेंसी आएगी, और उतना ही हम ज़्यादा ट्रेड करेंगे उतना ही हमारे देश के लिए बेनिफिट होगा। इन्वेस्टमेंट क्या होता है भाई, निवेश, बाहर के देश हमारे देश में जो पैसा लगा, यानी फॉरेन कोई कंट्री चाइना के या यूएस की कोई कंपनी आई और इंडिया में आकर अपना सेटअप किया, अपनी कंपनी स्टार्ट कर दी, तो वो होता है investment. FDI foreign direct investment, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश होते हैं, और एफआईटी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, ठीक है, इसे विदेशी संस्थागत निवेश के नाम से जाना जाता है। बोरोइंग क्या होता है, उधार, यानी आपका गवर्नमेंट से लेना या सवंजन से लेना, तो इस तरीके से। ECB external commercial borrowing means company पैसे जब उधार में देती है तो वो होता है आपका ईसीबी। रिमेटेंस, रिमेटेंस क्या होती है, प्राप्तियां, एनआरआई ट्रांसफर होता है मनी कहाँ, इंडिया। टूरिज्म पर्यटन, पर्यटन द्वारा पैसा आता है। हेल्थ स्वास्थ्य, देश के अंदर इलाज कराने आते तब भी पैसा आता है। रिलीजियस वर्क, रामदेव जैसे श्री राम रविशंकर धार्मिक व्यक्ति आते हैं तो वो भी देश में पैसा लाते हैं। तो इन सभी तरीकों से इंडिया में क्या आता है भाई, पैसा आता है।
आउटगोइंग, अभी देखो आपने पढ़ा इंडिया में पैसा बीओपी यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट किस तरीके से होता है, तो कौन कौन से इनकमिंग सोर्स है इंडिया में आने के, इन्वेस्टमेंट से आ गया भाई, जितना ज़्यादा हमने एक्सपोर्ट किया, सामान को बेचा, उससे पैसा आ गया, ठीक है, हमने आ, किसी देश को उधार दिया, ठीक है, आ, या फिर किसी देश से उधार लिया, प्राप्तियाँ कर ली अलग अलग, टूरिज्म से आ गया, हेल्थ से आ गया, रामदेव इस तरीके से रिलीजियस वर्क से आ गया। अब जाता कैसे है, इंपोर्ट करते हैं। जब हम किसी अन्य देश से कुछ भी इंपोर्ट करेंगे तो भी हमारा पैसा जाता है, तो वो भी आपका क्या होएगा, आउटगोइंग हो रही है। बीओपी बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या रहेगा, कैपिटल अकाउंट पूंजी खाता, और आपका एक तो होता है भी आपका चालू खाता, ठीक है, करंट अकाउंट, एक होता है आपका कैपिटल अकाउंट पूंजी खाता। जो चालू खाता होता है एक तो विजिबल ट्रेड होता है, एक इनविजिबल ट्रेड होता है। विजिबल ट्रेड इसमें आपका क्या रहेगा, मर्सेंडीज आइटम्स होते हैं माइनस में, इंडिया ज़्यादा इंपोर्ट करता है विजिबल ट्रेड को। इनविजिबल ट्रेड सर्विसेज आती हैं, ठीक है, एनआरआई मनी भी आपकी आ जाती है इनविजिबल ट्रेड्स में ही। इंडिया का कौन सा है भाई, इंडिया का जो करंट अकाउंट है वो बिल्कुल नेगेटिव है। कैपिटल अकाउंट इन्वेस्टमेंट जो इंडिया का है वो पॉजिटिव में है, F D I, F I T और बोरोइंग्स, ये उधार, गवर्नमेंट बोरोइंग्स, ये सारा पॉजिटिव में है। डिवैल्यूएशन ऑफ मनी यानी मुद्रा का अवमूल्यनीकरण, जब किसी देश की मुद्रा का मूल्य अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा की तुलना में कम होता है तो उसे क्या बोलते हैं, डिवैल्यूएशन ऑफ करेंसी। जब मुद्रा का मूल्य कम होगा तो हमारी वस्तुएँ भी क्या होंगी, चीप होंगी, सस्ती हो जाएंगी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में, इंटरनेशनल मार्केट में, तो हम क्या एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है। जब मुद्रा का मूल्य कम होता है तो वस्तु का आयात अन्य देशों से करता है और आयात भी आपका क्या हो जाता है, महंगा हो जाता है, ठीक है। तो ये तो मैं आपको पढ़ा ही चुकी हूँ समष्टि वगैरह। तो भाई ये था आपका मेरी तरफ से इकोनॉमिक्स, कंप्लीट इकोनॉमिक्स मैंने कराती है, जिन जो इंपॉर्टेंट topic आपके आते हैं वो मैंने कराती हैं। फिर भी आपकी मैं ये कहूँगी अगर इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स आप कर जाओ ना, तो इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स से जो आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलते हैं ना, डिमांड वगैरह और revenue, demand, cost, M C, A C, तो ये सारा आपके इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स से आता है, ठीक है। तो इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स का, का ही मैक्सिमम पार्ट आता है। बट जो मैंने अब यहाँ पर कराया है ना, इकोनॉमिक्स के फिफ्टीन क्वेश्चंस में से टेन क्वेश्चन आपकी ये एक घंटे की वीडियो कवर करा देगी अगर आप अच्छे तरीके से देख लोगे। दस नंबर आपके आराम से आ जाएंगे यहाँ से, दस क्वेश्चन, दस से बारह क्वेश्चन आपको इसी वीडियो से मिलेंगे, ठीक है। तो इतना कुछ मैं आपके लिए कर रही हूँ, तो आप भी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। अगर किसी को टीजीटी, अगर किसी को भाई टीजीटी और पीजीटी और नेट लेवल के टीजीटी, एसएसटी, पीजीटी और नेट ज्योग्राफी के पेड नोट्स चाहिए तो वो मेरे पास अवेलेबल हैं। तो मेरा नंबर रहेगा nine seven two eight double seven one triple six. इस नंबर पर जाकर आप नोट्स व्हाट्सएप पर मैसेज करके पेड नोट्स आपको मिलेंगे। और भाई पीजीटी और नेट ज्योग्राफी का पेड कोर्स भी अवेलेबल है, तो आप अपनी, अब जैसे केवीएस के फॉर्म आ गए हैं, ठीक है, तो केवीएस में अच्छी खासी वैकेंसी है, तो उसके लिए भी आप पीजीटी और नेट ज्योग्राफी लेकर अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हो। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay, bye bye, see you.